लोग क्या कहेंगे एक प्रश्चन है अब आप उस लक्षम रिखा को पार कर चुके हैं जहां आप ये डर था कि लोग क्या कहेंगे हलो अब प्रश्चन ये है कि अगर नाकाम लोटे तो लोग क्या कहेंगे जहां से मुझे शुरू कर रहा था अपनी बात को कैसा अबने मेरा होसला बढ़ाया कि उसी टॉपिक को उनों ने चुआ जिन्दगी है देल करनेगी की और किताब है जिसमें वो लिखते हैं कि अब किसी चीज को लेकर चिंतत हैं तो आप असेस करें की जाल से जादा क्या हो जाएगा हलो एंड कंप्रोमाइज विद डैट स्टेज उसके बाद आपको चिंता नहीं होगी क्यों जी है ना तो दो तीन स्टेजिस हो सकती है कुछ लोगों को बिना किये मिलेगा कुछ लोगों को करके मिलेगा और कुछ को करके भी नहीं मिलेगा हर चीज के लिए त्यार है लेकिन जहां पर ये बात आती है कि करके भी नहीं मिलेगा इस चीज को समझने की दलूरत अगर आपने ठीक से किया है और नहीं मिला तो ये जो करने का प्रसेस है वो प्रसेस जो आपको देजाएगा वो मिलने से भी ज्यादा हो सकता है क्यो जी जाना ऑपजेक्टिव नहीं है बनना objective है और आदमी रस्ते में बनता है मन्जिल में तो जाके अलसाता है कि वल तो यह जो process है यह जो मेहनत अगर हम आप 18 गंटे काम करें अपने आपको manage करें, schedule करें excuse करें अपनी total energy को में भी वो ना मिले लेकिन अगर 18 गंटे की आदत हो गई तो hello, जिसको भी छूदोगे सोना हो जाएगा जिन्दगी लंबी है, बहुत सारे काम है अगर दो साल 18 गंटे, 20 गंटे काम किये आपने आपको अच्छा रखा, अंदर से, बाहर के सबसे शुप चंते, आपको इस बिजनस से कोई उपलब दी I don't believe कि ऐसा होगा, अगर हो तो अगर आपका ये वहम है, लेकिन आप बन गया पक गया उस उन आदतों के साथ फिर आप कुछ भी करिए, अगरी करते हैं Be something, action कैसे आपने अभी क्या बोला action हम लोग चिंता करते हैं देर सी तीन घंटे पर इचर्चा प्लानिंग करते हैं देर सी लेकिन प्लान कितना दिखाते है जहां से ultimate कुछ निकलना है आपका बिजनस है, एक word है तो ता, वो पलेगा food, food क्या है plan six basic, eight core steps tapes, books meeting, blah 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 हर चीज वाइटल है but word food is what plan, exposure अगर exposure कम है main content कम है जिससे total result आना है बात नहीं बनेगे meeting आपको किसी और दिशा में अच्छा कर सकती है tape आपको किसी और दिशा में अच्छा कर सकती है किताब आपको और दिशा में अच्छा कर सकती है लेकिन आपका बिजनस बड़े income आए plan action action supersede everything आप action करेंगे तो action हर बिमारी का इलाज है हर चिंता का इलाज है काम में जुड़ जाए मैंने पंजाब में यह सुना है कि बुखार चड़ा कोई बात नहीं कई फढ़ ला फढ़ ला हल दे मुनी बुखार दी है सी तैसी क्यों जी बी सल प्राणी बात कर रहा हूँ अप तो fashion हो गया पता नहीं कि बुखार को कैसे अटाते है sometime hard work करें सारी चंटाए dance is hard work you know दो गंटे दिमाग ही टुकरने नहीं आता कि इस दुनिया में है आप action करेंगे तीन चीज़े होंगी sometime you learn sometime you earn अगर दोनों चीज़े ने हुई you will pull your muscle grow your body hello क्योंकि ये action है कुछ ना कुछ तो निकलेगा ही और एक कहावत है कि पूरब में बोएंगे तो पश्चे में काटेंगे आज बोया है तो कल मिलेगा अच्छा तो अच्छा बुरा तो बुरा मेहनत जो है वो कभी कभी भी बेकार ने जाता बेशर्त है कि मेहनत हो जिगरा मरदाना हो उमीद और हूप के साथ it will come back ग्रूप बनते हैं लोगों की बहुत सरी शिकायते हैं बहुत सरी weaknesses हैं यानि बहुत सरी challenge है आपके लोग भी है meeting भी हो रही सब हो रहा लेकिन उतने पैसे नहीं बन रहा है problem उन लोगों के साथ नहीं है जब आप किसी particular व्यक्ति को particular group को सुदारने की कोशिश करते हैं आपकी problem बढ़ जाएगी action ये group है अच्छे से काम नहीं कर रहा आप बार बार इनको सुदारने की कोशिश कर रहे hello this is not the right way इनको सिखाओ समझाओ but action show the plan new people एक नया व्यक्ति आपकी एक हजार समस्याओं का हल है hello हाजी मैंने आठ मीने एक जगा काम किया समझाया मैंना मनू एक व्यक्ति इदर जोड़ा इनको भूल गए छे मिने के लिए I am building here growing volume here they people have to work in future I need volume मेरे को एक ग्रुप में volume चाहिए यहां से आए नथा सिंग करे जा गंगराराम करे hello you need volume अगर आप यहां volume generate करते हैं यहां जो में छे साथ आट लोग है इनको सुदरना होगा one new person can sponsor you are one thousand weaknesses one thousand problems action exposure कहीं से जब बहुत अच्छे ची ख़वरे आती है राप भी कुछ लोगों ने बोला कि एक मेने में इतना बिजनस हम ने किया है it's good पर यह जो बिजनस है यह बिजनस influence का बिजनस है अगर आप बहुत सारे लोगों को जोईन कराके यह आप हर मीने नहीं गर पाएंगे influence is not duplicatable क्योंकि जो influence मेरे पास है वो उन लोगों के पास नहीं है जिनको मैंने influence किया got it? हाँ जे काम वो करना है जो duplicatable हो सके जिसको वो आदमी भी कर सके अगर उनकी रफ़तार वो नहीं होगी तो आपकी रफ़तार अपने आप कम हो जाएगी influence जो है वो duplicatable नहीं है कोई particular skill आपका है वो duplicatable नहीं है कोई महारत आपकी है गुडवल आपकी है वो duplicatable नहीं है उससे आप लोगों को लाएं वो आपको मज़द कर सकती कि बहुत साथ लोगों को एक जगा लाने में फिर उनको क्या सिखा जाए कि वो इसी काम को अपने अराम से आगे ले जा सके किसी भी शेयर में मीटिंग होती है देखिए वीकली मीटिंग फुलाओ परी बार सत्तर सबसे बड़ा काम जो आपको करना है यदि आप नहीं कर रहे तो यह बिजनस आवाम का आम आदमी का बिजनस नहीं बनेगा वो चीज़ है अपने ग्रुप में प्लान शोर प्लान दिखाने वाले लोगों का निर्माण स्पेशल टाइम निकाले हैं उसके लिए संटाइम को चंदिगर पहुंचा हूँ आपसे मिलना चाहता हूँ बला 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 आप रिको सोड़ा टाइम दे चलो एक मिटिंग सेट हुई हम मिले तो मैं उससे अगर पूछता हूँ कि आप कितनी दिन होगा आपको जाइन की यह वो कहता है दो मीन है अच्छा मैं करने के बाद मैं ऐसा करते हैं, मैं आपको प्लान दिखाता हूँ, जो प्लान मैं दिखाता हूँ, I draw आट मिन्ट में, फिर मैं उससे पूछता हूँ, आप मेरे को दिखाएंगे, आप कैसे दिखाते हैं, आपके ग्रुप में प्लान शोर्स बढ़ने चाहिए, आपके ग्रुप में कितने फंडामेंटली काम अगर स्टॉंग होगा, फंडामेंटली काम है, वर्ड फूट, शोधा प्लान, एक्सपोजर, और स्पोज आपका जो गृुप है, टाउन में हैं, उसमें दस एक्टिव लोग है, वीकली मीटिंग यहां से स्पोज पचास किलो मेटर, बीस किलो मेटर, दस किलो मेटर, इस upon में कहीं हो रही है, इस मीटिंग में, वीकली मीटिंग में, सो लोग हों, यह कैसे possible होगा, कि ये जो 10 active लोग हैं, ये 10 CEO लोग क्या हूँ, प्लान दिखाने वाले हूँ और शाम को साथ से 9 और जी कहां मिले ये किसी ना किसी के drawing room में अब topic जिस पर मैं में आना चाह रहा हूँ वो है home meeting, इसका अधार इस business का, क्योंकि home meeting जो है, वो duplicatable है example से आप ऐसे समझें, कि एक व्यक्ति को आपने join कराया आप excited हैं, आपकी excitement को उसे join किया और आप उसको बोलते हैं कि कल वहाँ meeting है, आप ले के आना 10 लोग को, तो आपको क्या लगता कि नया आदमी में इतनी कुवत है कि वो 10 लोग को ले आए, हाँ जी वो खोद आ जाए तो शुकर है अब आपने business expand करना है आपने उसको काम जाब करना है, उसके नीचे लोग को लुगना है home meeting का जो अधार क्या है कि यदि उस व्यक्ति को आप थोड़ा सा समय दें, उसकी list बुनाएं, categorize करें उनको, उनके भी आपके calling कर दें अगर वो expert नहीं है तो, ठीक है उन्हें ये बोलें कि परसों शाम को 6 बजे, मैं आपके घर आ रहा हूं, आप अपने इन इन दोस्तों को, इन इन रिष्टिदारों को 5-7 प्रोश्यों को बुला लेना हम मिलके उनसे बात करेंगे, हो मिटिंग उस मिटिंग में पंदरा लोग हो सकते पंदरा नहीं लोग उनने प्लान देखा जी, क्योंकि उन पंदरा लोग को, वो कब लेके आएगा मिटिंग में, यू रोट नो किट लेके जाता है, पुड़क लेके जाता है तो घर में नेक्टिविटी है उसके स्पॉस, उसकी वाइफ कॉपरेट नहीं करती वाइफ का वैसे भी मानना हूँ आप कुछ भी करके जाएं, तो वो एक ही बात बोलेगी जी, आप बहुत बोले हो आप तो ऐसे लोगों की बातों में आ जाते हो आप भी ऐसे बोलते हैं अगर वो कुछ करे तो वाइस वर्सा है अंडरेस्टिमेट करते हैं हम लोग तो यदि आप उनके जहां एक मीटिंग रख दें अगर आपको सुचना मिल जाएगी थोड़ी बहुत ने एक्टिविटियो उसके जहां है तो आप ऐसे कपल उनके जहां जाए क्योंकि आपने पहले से प्रोड़क्ट यूज किया है आपको ज़्यादा नहुना चाहे और लेडी लेडी को समझा सकती है अगर ऐसा नहीं भी हो तब भी आपके जाने से थर्ड पार्टी है आप उनके घर में उनके घर में एक पॉस्टिव महाल बनेगा आपको जाने से और वो लोग दस पंदरा लोग दस पंदरा लोग जो वहां बैठेंगे अदर्वाइज उस व्यक्ति के माद्यम से किसी व्यक्ति को बुला के आप पंदरा लोग तक पहुंचेंगे शायद पंदरा साल लग जाए इस बात को तो दस लोग अगर एक्टिव है एक टाउन के अंदर और हर शाम वो लोग आपने इस मीने बिजनेस बेजा पचास यार का कितनी अप्लिकेशन चालीस एक्टिव लोग आप कितने हैं दस दस लोग ने चालीस अप्लिकेशन बेजी मेक शूर कि अगले पंदर दिन में इन चालीस गरों में एक एक मीटिंग हो जाए हाँ जी यह कर्मा है अगर इन चालीस गरों में मीटिंग हो जाएगी तो एक मीटिंग में एवरेज दस आदमी बठेंगे तो 400 नहीं लोगों ने प्लान देखा वर्ड फूड जहांसे एवरेज तेल तिनों से निकलना है और यहीं पर आपकी बड़ी मीटिंग फिल होती है वीकली मीटिंग तब काम जाब होगी अगर इन दस लोगों ने पिछले साथ दिन में हर घर में मीटिंग की हो 200 लोगों को प्लान दिखाया हो और प्लान के लास्ट में यह बोला हो कि देखीजी मेरे को तो इतना ही पता था ज्यादा जानकारी के लिए डियेवी पब्लिक स्कूल में हमारे सीनिर अप्लाइन जो इस बिजनस को बहुत लंबे समय से कर रहे हैं बहुत अनुववी हैं वो आ रहे हैं चंदिगर से बाकी प्रशन आंसर वहीं होगा आप वहाँ आए कुछ ना कुछ लोग आएंगे लाओ फैरेज वर्क नेवर फेल चो जी होम मीटिंग जो है वो डुपलीकेटेबल है एक नया आदमी कब टेनिंग लेगा कितनी दिर में टेनिंग होगा यू डोट नो यू कांट हेल्प इट और उस मीटिंग को अगर आप सिंपल सिटी के साथ कंड़क्ट करते हैं सिंपल सिटी के साथ कंड़क्ट करते हैं कोई अपना उसमें आप अपने आपको एक्सपोर्ट शो नहीं करते हैं कोई अपना चेक वेक नहीं दिखाते कोई लंबी चोड़ी बात नहीं करते सिंपल सिटी किया है कि आप जाएं थोड़ी सी बात करें कि इस तरह का प्रड़क्ट है यह कपड़ा मैंने पैना हुआ है जह चाय पती है यह आयल है दिस डैट बला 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 ऐसे खरीदते थे आप सीडी देखें सिंपल हाज अब उस व्यक्ति ने जिसके यहां मीटिंग हो रही है उसने क्या सीखा कि जोईन किया कुछ लोगों को बलाया मेरी अपलाइन आए उन्होंने इतनी बात की सीडी दिखाई चार लोग जोईन कर गए यह चीज वो कल ही किसी के घर में कर सकता हलो फ्रास्ट ग्रोथ आपका बिजनस हमें आदत है बहुत सारा काम खुद करने की क्योंकि हमें अपने काम के बहुत गुमान है कि मैं तोब हूँ अफकोर्स आप तोप है बी लिटल बिट स्मार्ट लोगों को चार्ज दे एक आदमी को बोड़ के उपर खड़ा करके प्ल लोग सुने एक प्लान दिखाने वाला आदमी इस बास से एक्साइट होता है कि वो प्लान दिखाता है लोग सुनते हैं इसी एक्साइटमेंट में वो छे मिने बिजनस ही छोड़ता कितना भी दर्द हो रहा हूँ स्पेशल सेशन लें इस चीज के लिए मेक सम स्पेशल अर्रेंजमेंट मेक सम स्पेशल मीटिंग्स फॉर दिस कोई भी टार्गेट आपकी अप्लान देती है ये ख्याली चीज़े नहीं है फंडामेंटली अभी लुद्याना में एक सैमिनर हो रहा है आप तार्गेट ले सकते हैं दोस्व लोग का लेकिन वो अच्छीब कैसे होगा होम मेटिंग टु विकली मेटिंग, विकली मेटिंग टु मंथली मेटिंग, मंथली मीटिंग टु बिग इवेंट एक हाएक आपके कहने से इतने सारे लोग आ जाए जब तक लोगों का व्यक्तिगत इंटरस्ट नहीं होगा कोई आदमी मूव नहीं करता वाट अपको 200 लोगों को वहाँ ले जाना है तो 4 लोगों को 15 का लेवल एचीव कराई है न उनको होप होगी कि हमें ट्रॉफी मिलेगी तो मैं अपने लोगों के सामने लूँ दे विल बिरिंग पीपल और उनको ट्रॉफी कैसे मिलेगी अगर होम मीटिंग होगी लोग जोईन करेंगे वाट अट A, B, C, D Home Meeting, Weekly Meeting, Monthly Meeting, Big Event Smart Work जितना ज्यादा हमारे पार समय है उतना ज्यादा समय हम बेकार करते हैं चिंता में लगाते हैं जिन लोगों का मिजाद अच्छा नहीं रहता अच्छा नहीं रहता गुसीले, जुगडेले आदमी कौन होते हैं The people who have lot many time to think Boredom is the cause of bad attitude घंटों सोचते हैं और शो करते हैं बहुत busy रद बेली रन पराण है जोगी जैपर में मेरे से किसी ने पूछा कि मैंने बिजनस शुरू किया मैं फुल टाइम इसको करना चाहता हूँ मैं गा जोईने जॉब immediate पहली advice है 8 घंटे के ही और दिमाग के लोग और यह तो काम तो 4 घंटे में हो जाएगा अज़ ठीक से इसको प्लान करेंगे तो बहुत सारे लोग है smart और कामजाब लोग जिनके पास कम समय है वही ज़्यादा काम करते हैं ज़्यवार कामजाब लोग ही नहीं ज़्यवारिया लेते है red cross एक international society है world में उसका एक ही president होता है उस post के लिए ज़्यवारी किसको मिली मुकेश अंबानी को हाँ जे उसके पास time है अनिल अंबानी के पास time है 20 km सुभी भागने का मेरे आपके पास नहीं है अभी government of India ने अभी पिछले आफ़ते कमिशन बनाया है जिसको investment कमिशन का नाम दिया शायद उसका president किसको बनाया गया उसका president बनाया गया रतन टाटा को time है उसके पास for a new responsibility पहला एक लाख रुपया कमाना मुश्किल है पहली थोड़ी सी कामजाबी लेना मुश्किल है उसके बाद तो personality expand होती है अपने आप इसलिए वो पहला एक लाख पहली कुछ कामजाबी के लिए ही दर्द होता है क्योंकि अंदर जो है उसारा फिलूर है शरीर मन सब फिलूर है successful habits में ढलने में दर्द होता है समय लगता है बहुत सारा समय जितना ज़ाँ समय उतना समय बेकार plan shows कितने हैं कितने लोग system पे हैं शाम के दो गंटे हम किस तरह से बिदाते हैं उसके उपर बहुत बहुत कुछ निरुबर करता है home meeting is thumb rule sometimes क्योंकि ये core steps जो है इसमें total रहने का कब कौन सी update सुने उसमें से क्या मिल जाए आपको you don't know आपको ने पता और हम करते करते कब किन अच्छे कामों को करना छोड़ दे हमें पते ने चलता पिछले चार मिने के अपनी working को मैं recheck कर रहा हूं कि मैं कहां गलते हैं कर रहा हूं और मेरे सांड में आ रहा है कम बैक बी टू बी बेसिक टू बेसिक जब भूल जाएं फिर वहीं से शुरू करें ए बी सीडी से शोड़ा प्लान फॉल आप शिक्स बेसिक कोर हो मिटिंग जो है वो डुप्लिकेटेबल है कोई भी आदमी कर सकता है अपने ग्रूप में एक्टिव लोगों की लिस्ट बनाएं उनको प्लान शोर बनाएं कोर हों वो और उनकी हर शाम किसी उस व्यक्ति के घर में जिसने हाली में जोइन किया है किसी ने जोइन किऊए व्यक्ति के घर में पंदर दिन में अगर आप तीन मिटिंग कर देते हैं तो आप उसको अल्टीमेट इन्फरमिशन अल्टीमेट ग्रुप दिला सकते हो ओवर में भी वो आदमी इतना अक्साइटर ना हो इतना फोकस ना हो तो उन लोगों में कोई मिल देगा जिसके साथ आप काम कर सको आपको वो व्यक्ति चाहिए जो आपके मताविक सुविजा जनक हो हाँ जी जिसको आपने जोइन कराया वो नहीं है उसके आगे हो सकता है टीप मूवी लाओ फैबरेज आपने एक हजार लोगों को प्लान दिखाना है दो साल में आपका बिजनस जो है वो 40 लाग का हो सकता है ऐसा कोई अंका आप मान के चलने का आप कामजाब हो सकते हैं बतलो इस बिजनस में अब वो इतने सारे लोग आपकी लिस्ट में नहीं है कहां से मिलेंगे अगर आपने 20 लोगों को जोईन करा दिया है तो इस समय आपके पास 2000 लोगों की लिस्ट है अब उनको एक्सपोजर मिलना चाहिए हो मीटिंग के लिए कुछ आपकी तियारी कुछ आपके कुछ एहत्यात है जिसको आप वरते उसके उपर हम बात करेंगे अभी अनीशियल फंडामेंटल सक्सेस के बात और अनीशियल जो सक्सेस है फंडामेंटल सक्सेस क्या है कि यदि आपने आरसेम की ड्रस डालना शुरू कर दिया है अपने अंदर बार को थोड़ा सा sharp shine करना शुरू कर दिया है board पे आप plan दिखा लेते हैं focus रहते हैं आपके चेहरे के उपर काम्याबी के भाव मिंत के भावाने शुरू हो गए तो क्या है आप काम्याब है बाकी सब चीज़ तो अलंग कार है उन्हों तो follow करना आप आपकी goodwill यहाँ से शुरू होती है और लोग आपकी goodwill को follow करते है पहले इस चीज़ को achieve करते है जिन लोगों को आप इस business में काम्याब मानते हैं क्या आपका हुलिया हलात बाहर से उन जैसे हैं चेक करें उनकी बादचीज, उनके जो compliments हैं उनकी भाषा जो है उसके साथ mail खाती है उस तरह से आप time को invest कर रहे हैं क्या उस तरह से focused हैं, उस तरह से excited हैं यह पहली काम्याबी है और इसको करने के लिए कोई 9 मीने के गर्ब में जाने की दुरूरत नहीं है it may take one month only उसके बाद आपकी physical presence ही काफी है जहां आप हैं, वहाँ business है Hello आपकी presence आपकी presence कोई आदमी कैसे जरुरूरत कर सकता है कि आपसे पूछे कि आपको कितने पैसे आते हैं आपके चेहरे पे अनंद की ऐसी लहर रहे पूछने वाला वैसे ही डर जाए कहीं इतनी जादा ना बता दे कि मेरे को heart attack हो जाए Got it? यहां आपकी goodwill start होती है और लोग आपकी goodwill को follow करते है किसी व्यक्ति को किसी व्यक्ति के bank account का नहीं पता यह सुविदा है अगर आप खुश है और bank में कुछ नहीं है दूसरी को पता है तब भी वो इस बात को negative नहीं लेगा आप अगर प्यास करते है आपका बिश्वास आपका belief जो है वो लोगों का बिश्वास बढ़ाएगा कि यदि यह लगा हुआ है यदि यह सासे 9 टीवी नहीं देखता यदि यह सासे 9 चुडाहे में नहीं मिलता यदि यह सासे 9 में उस क्रेक्राप और कारेक्रम में नहीं होता जहां यह 20 साल से था इट मीन कुछ ना कुछ है हलो यह मैसेज लोगों तक जाने में दो मिने लग सकते है तीन मिने लग सकते है आपकी गुडविल आप तक लौट के आएगी आएए बहुत बड़ी बिजनस है चलो ऐसा नहीं हुआ और यदि कोई आदमी फास्ट बोट का यदि आपको लगता है कि मैंने जल्दी से किया यदि आपको लगता है कि मैंने स्मार्ट काम किया तो होम मिटिंग का अधार मैं लेके चला होम मिटिंग जब जब भी मैंने उसको शिद्द के साथ कंटीनियू रखा तो मेरा बिजनस बड़ा जब भी मैं उस लेबल पर आके अलसाया तो मेरे जल्ट जो हैं वो 80% तक कम हो गए दो और दो चार और मेरा इस बिजनस में आना भी एक कहानी है गुड़ विल की वासाब ने मेरे को एक्सपोजर दिया तीन साल पहले एक साल मैं बिजी रहा फिर मेरे को दूसरी आदमी ने एक्सपोजर दिया इस बिजनस का मैं उनके पास गया अगर तब उन्होंने बिजर छोड़ दिया होता हलो तो मैं उनको साइन नहीं करता मैं भी दो साल से एक साल से आप प्रियास कर रहे है बहुत बड़ा ब्रेक आपको नहीं मिला अफकोर्स अगर आपकी गुडविल मार्किट में है कि आप सेम काम कर रहे हैं उसमें जितना भी है प्रोग्रस आप कर रहे हैं आपके चेहरे के उपर सकसेस पुती हुई है लोग आपको काम जाब मानते हैं चेक नहीं देखते तो कोई ना कोई आदमी पागल आपको ढूल रहा है जो आपको साइन करेगा 90 जन में रोयल्टी बें जाएगा छे मिने में टेक्नियू बें जाएगा और दो साल में 60 लाग का बिजनस ख़ड़ा करेगा उस 30 पिंदेश जैसा हो सकता हुई दो लोग कितनी लोग को जो एंग रहा है 20 लोग को 50 लोग को आइम ए सिंगल वन परसन फॉर मिस्टर सुरूंदरू बस एक आदमी हूँ मैं मेरे जैसे आदमी तो अभी मिलने शुरू हुए है सब अर्भी तो शुरूआत हुई है जिस व्यक्ति ने आर्सियम बिजनस में सबसे बड़ा रिकॉर्ड बनाना है उसने अभी आर्सियम बिजनस साइन नहीं किया मैं आपको बता दूँ ढूंड ले उसको ने तो कुझा ढूंड लेगा हमें लगता कि हम तीस मार खाँ है हम पहले आगे तो पते नहीं क्या कर लिया बहुत बड़े हैं क्योंकि लोगों ने मुद्दतों से जजबात को मारा हुआ है सब के अंदर आग धत कर रही है को यह रस्तानी में लाँ इस आरा राइट बे टो एक्स्पोस यह रस्तानी में किसी टाउन में फंडामेंटली जब मैंने ग्राउंड वर किया मैं चार दिन रहा दिन में मैंने कुछ भी किया हो रात मैं किसी ड्रॉइंग रूम में था सीडी लोगा हैं देखे ऐसे देखें जैसे पहली बार देख रहे हूँ वो बीच में बोलेगा लाँ चारीस मिन्ट की सीडी में पता नहीं कब वो टाइम आएगा जब एक ड्रॉप उसके अंदर गिरेगा यहां तक और पेट्रॉल के उपर आग का काम करेगा और आदमी खड़ा हो जागा उटके हो मिटिंग में आप तो कुछ एहत्यात रखें जिसके मिटिंग होनी है कोशिश करें कि वो मैक्जिमम प्रड़क्ट व्यक्ति वह यूज कर चुका हूँ क्योंकि जब वो उसके गेस्ट यहां आएंगे तो वो पूछेंगे तो बता सकेगी मैंने चाय पी थी बहुत अच् बिश्वास होता है कोशिकरें इस बीच उसने सीडी देख ली हो उसने एक मिटिंग अटेंड कर ली हो इसने दो टेप शूली ऐसी कुछ प्रोग्रेस ताकि वो इंटेलिगहन तोड़ उसकी जो मेंटल एटिट्यूट और उसकी जो इंटेंटेलिछेंश है उसमें जड़ा आप किसी घर में मीटिंग कर रहे हैं वैसे तुझे लोग हर जगा है बोर्ड कहां लगेगा ओपोजिट दा डूर दर्वाजा उदर है तो बोर्ड सामने वाली दिवार पे होना चाहिए क्यूंकि जब 6-8 लोग आ जाए शात्मा जो व्यक्ति आए वो पीछे आके बैठ आएंगे दर्वाजे की तरफ जो भी आएगा तो आदमी का सवाब है वो उस ने चेरे को जादा देखता है और जब ऐसी बात होती है तो कंसंट्रेशन बहुत जरूरी है पता नहीं कब वो वक्त आने वाला था और उसका ध्यान कहीं और हो गया बड़ी मीटिंग्स में होत किसी के घर में मीटिंग है ड्राइंग डूम में पहले से चेर अरेंज करके ना रखें अस्पेक्टर दस लोग आने वाले हैं तो अब दस चेर ऐसे लगा देंगे तो जो भी आदमी पहले आएगा उसको आपते ही वह होड़ेगा अच्छा अब यह बिठा के कुछ सिखाए अब इदर आ रहे हैं यहां रख लें तब ही अगर मीटिंग आपने लेनी है जाके तो आप टाइम भी पहुंचें अगर कुछ गेस्ट पहले से बैठे हैं तो उनके साथ अपना उनका प्रफेशनल शेयर करें कुछ कम्प्लिमेंट्स कुछ बात चीज महौल को लाइट करेंगे तो आप उनके प्रफेशन से कोई एक्जमपल उठाएंगे तो खड़क से उसका असर होगा हलो बैठे हुए लोगों को आप थोड़ा से जानते हैं पहले से तो आप जो बोलने वाले हैं उसका असर बढ़ जाएगा और आप ऐसे हुली हलास से जाए ठीक कि आप ज अपने से अच्छे लोगों को सुना पसंद करते हैं तो पहली अपीरिंस तुबार से हैं आज एक पैकेट है जिसमें आलू तो हैं बीस पैसे के और उसके उपर जो उसका हुलिया है उसके उपर खर्चा है दो और पैगा इस वासे नहीं समझते हैं कि पैकेजिंग का जमान है तो वाइडोंट भी चेंज आवर पैक्चिंग हाजी जो दिखता है वो बिखता है तू जो मेरे स्वर में स्वर मिला दे तो जिंदगी हो जाए अमर आपको इस बिजनस का बहुत सारा नौलेज है लेकिन ये कोई बहादुरी नहीं है कि मीटिंग के बाद 10 लोगों में ह आप क्वेस्चन इनवाइट करें कभी कभी ये बहुत रिस्की और महेंगा हो सकता है बैसे तो किसी मीटिंग में पीपल फॉल्व दा पियर प्रेशर लोगों की एक मान सकता है ये लोगों का बिजनस है अब जैसे ही आप बात शुरू करेंगे तो कुछताल होता है लोगो होगा आपकी बात सुन ले अगर उससे पहले आप सीडी दिखा देंगे तो ये तैह है कि आट मेंट में आपकी बात हो जाएगी चूँ नहीं करेगा कोई आदमी सीडी दिखाके प्लान दिखाने का मतलब है कि ऑपरेशन करने से पहले नीन का इंजेक्शन लगाना क्यों क्योंकि उसके सवाल डनेक्टिविटी के सवाल के है कव्यर क्मपनी है क्या कोई प्रिफेशन के लोग हैं किसी से भी रिलेट करके वो पॉस्टिव हो जाएगा और शुरू करने से पहले नुवेदन करें कि मैं यह बात चीद करने जा रहा हूं आठ दस मिंट की बात है आपके मन में बहुत सरे प्रिशन आएंगे मैं आपका सहयोग्चा हूंगा कि जो भी प्रिशन है आप नोट कर लें बाद में हम इंस पर बात करेंगे होल्ड रखें प्रिशनों को और मीटिंग खत्म करने के बाद भी दस लोगों को आप यहां से संबोदन ना करें हाँ जी क्या स्वाल मैं जवाब क्यूं प्रियर प्रेशर कैसे वर्क करता है मान लिजिए एक हो मीटिंग है उसी कालोनी के यहें दस लोग बैठें, आम लोग उनमें से एक व्यक्टि ऐसा है जिसको सभी लोग हर्फन मौला मानते हैं दुरंदर बिजिसमेन ठीक मानीजिये उसका एक प्रशन जो है वो ऐसा है जिसका जवाब आप नहीं दे सके क्योंकि हर प्रशन का जवाब आप दे नहीं सकते क्यों जी आप मुझे से पूछे हैं कि ये अंगली बड़ी होती है ये सिद करने में कितना टाइम लगेगा एक सेकेंड दोने उंगली में ऐसे खिड़ी करूँगा ठीक आप में से पूछे कि ऑक्सीजन और कारवन डाकसाइट को मिलाने से क्या बनता है पानी ये सिद करने के लिए कितना टाइम लगेगा दो गेंटे किसी लेब में जाना पड़ेगा कोई आदमी ये पूछे कि धर्ती घुमती है इसको सिद करने के लिए कितना टाइम लगेगा बहुँद टाइम लगेगा और उस व्यक्ति को तुरंत जवाब चाहिए जो आपके पास नहीं होगा और प्यर प्रेशर क्या होता है कि जिस व्यक्ति को वो समूख खास मानता है जो वो बोलेगा वो उसी को फॉलो करेंगे सारी मीटिंग चौपट हो जागी आपकी पियर प्रेशर डैस वाई मीटिंग खत्म करने के त्वंत बाद खड़े निकित बोले उन्हें बोले कि आईए बार बैठके बात करते हैं यहां कुछ सफोकेशन है यहां कुछ अंदेरा कुछ में टेल थेम तो गेट अप जिस व्यक्ति की आप प्रेशन है उसके साथ वन-वन बात कर रहे हैं अगर किसी घर में कोई पुरान डिस्टिब्यूटर है तो naturally क्या होगा कि चार एक्टिब लोगों ने बीस लोगों को बुलाया है तो ती लोगों के सवाल है एक-एक व्यक्ति को एक-एक आदमी अंसर दे सकता है पस्नाइज इट पस्नाइज इट घ्यान जी ने जिस तरह से जिस टॉपिक पे बात की क्योंकि senior leadership यहाँ है No problem But in general meeting, in home meetings It is cancer Tell them just hold on वो तुजरवे से आएगा बहुत ज्यादा बार आप शातिर बन के, चतुर बन के और हुशार बन के हैंडल नहीं कर सकते आप पूछे मेरे प्रेशन मेरे जवाब क्या आगी तो पहली बार आपने पूछा यह प्रेशन तो दो साल के करियर में आए नहीं Such an intelligent question you have asked मैं WhatsApp से पूछूँगा Next time आपको जूरू बता दूँगा आदमी के गुदगदी होगी ना कि मैंने बहुत अच्छा प्रेशन पूछा चुपे तो कराना है सुधा सुरज जी ने बूछ आप स्वाली कि टेक्निकल बोनस कैसे होता है दो परसन कितने पर तीन सबा तीन चला I swear I don't know मेरे को अभी तक नहीं पता दो परसन का पता है क्योंकि दो पे हूँ और इस महीने तीन का पता चल जाएगा क्योंकि तीन पे पहुंच रही हूँ चार पे चला जाएगा क्या जल्दी है इतनी सारी जानकारी का क्या करें गया और यह आपके बिजस को बढ़ाने वाली चीज़ है अगर आप कहेंगे जी मेरे को नहीं पता पॉस्टिब आदमी के दमाग में तो यह भी आएगा कि कितना सिंपल आदमी है यार उसके दमाग में यह भी आएगा अच्छा अगर इसको यह नहीं पता फिर मेरे को बहुत कुछ पता नो प्रॉल्म चलो सीमत इस बात से कत्ता ही आप गभराएने अपने हुलिय से अपने अंदास से अपने तुजरुबय से अपने आप को कम न आके इस अंडस्टि में सामने जो लोग बैठते हैं चेर्स के उपर जिन से आप बात करते हैं उनमें केवल दो काटगरी की लोग होते हैं पोजटिब नेग्टिब नेग्टिव आपका पार्ट ही नहीं है जो पॉजिटिव है वो हर लिहाज में पॉजिटिव रहेगा मैं पहनी जिस मीटिंग में गया था मैं पॉजिटिव था इसलिए मैं रहा इसमें हलो जिन्दगी में कुछ अच्छा और बड़ा करना है तो राज हंस बन जाए राज हंस की खासित क्या होती है दूज और पानी मिलाकिस को दे दो वो चोच डालेगा दूज पिलेगा पानी छोड़ देगा आपके सामने दो तरह के लोग होंगे नेग्टिव और पॉस्टिव अब एक एक्जम्पल से समझेगा देखिए स्पोज मैं यहां एक आप बठे हैं मैं एक मीटिंग के लिए आँ है मैं दो तरह से यहां अपियर हो सकता हूँ एक की मेरा हुलिया बहुत चुस दुरुस्त हो शू पालिश शेप बनी होई फर्स क्लास में टोन भी अच्छी मेरी बात भी अच्छी शब्दा भी भी अच्छी ठीक है सब चीजें सारी टर्मिनलोजी सारी लेंगवेज एवरीटिंग इस ओके ठीक अब दो तरह की लोग है नेक्टिव और पॉस्टिव पॉस्टिव आदमी यह सोचेगा क्योंकि बोलेगा कोण जिसके बारे में आप बोलेंगे कि वह कामजाव है क्यों जी ऐसी बोलेंगे न इस यही बोलके तुम बलाएंगे मैं जहां आउंगा तो एक कामजाव परस्टिव की एसिस आएंगे आउंगा आउंगा आपके जहां जो भी व्यक्ति मीटिंग करने आएगा वह हो मीटिंग हो तो आप एडिफाई क्या करेंगे कि वह कामजाव आदमी है और जो सामने बैठी है दो तरह लोग है नेग्टिव पॉस्टिव अगर मैं ठीक हुलिया हलास से आया तो पॉस्टिव आदमी के उपर क्या आसर होगा कि ऐसा बनना है हलो ठीक अगर आपने ए मैं उस हुलिया हलास से नहीं है आजा जो बंदा मीटिंग करने आ रहा उसके हुलिया उसका हुलिया डील डाल सब चीज़ों वैसी नहीं है जैसी अप अपिक्षा करते हैं ठीक है बाल बिखरे हुए है उज्जरा चमन सुस्टाया चेहरा अपीरेंस अच्छी नहीं है शब आजमी स्मार्ट आदमी को देखे क्या विचारा है कि ऐसा बनना है ठीक अब पॉस्टिव आदमी एक गलत आदमी को देखके क्या सोचेगा कि यदि ये मूर्ख देखने वाला आदमी इतना अच्छा कर सकता है मैं तो दस गुना जाद अच्छा कर सकता हूं वाव और किसी एक क्वेस्टिन को किसी भी चीज को हैंडल करने का आउवेज रॉमेंबर देस एवरी क्वेस्टिन नेवर नीड ए आंसर मोस्ट अफ़ टाइम एक क्वेस्टिन इन अधर क्वेस्टिन आप मैंसे पूच्छेंप्रेशन कि आप कितने कमार हैं मेरा जवाब यह है कि हमारी प्रशन उसके पास चला गया और सेकंड एक थम रूल आप लेकर जाएं एक शीड लेकर जाएं आप ग्यान से नहीं हरा सकते किसी को ग्यान जी बहुत बिजी रहते हैं हर वक्त अब नहीं होंगे आप सादगी से हरा सकते हैं एक आप हत्यार इस्तिमाल करें उसका नाम है बड़ा सिंपल उसका इस्तिमाल करना बड़ा मुश्किल है पताओं क्या है मुझे नहीं पता हलो यह कहते हुए बड़ा जोर लगता है कि आदमी समझेगा इसी नहीं पता यह आपको बहुत वर मैं पूछोंगा पूछ कि आपको बता दो ओगा चूकर लोग कंपीटर क्या चेक करता है कि आपने कितने के प्रश्णों के उतर दी यह आप है यह चेक करके इंगम देता है वो चेक करता कि कि इतना और यूम जन्लीड हुआ है आपकी एक दुकान है जिस पे आप आम बेशते हैं आम आम समझते हैं मैंगो और जो जिस ब्राइंट का ब्राइंट तो नहीं कहूंगा जिस क्वालिटी का आप आम बेशते हैं सीजन चल रहा है वह सफेदा और बीस पेटियां खुली पड़ी हैं पचास पेटियां अंदर रखी हैं पांच हैर पेटियां गड़ौन वे पड़ी हैं और आप बिलकुल बैठे जोर है एक के उपर एक गाहक चड़ा हुआ वो कहता पहले मेर को दो दूसरा कहता अगर आप पहले मेर को दो तीसरे कहता कि मैंने तो परसो को पैसे बज़वाई है पहले मेरे को दू यह चल ला आपके साथ और बीच में एक व्यक्ति आये वो पूछे यह कौंसा ओंने आपके स्फधा आप मुझे बताईए कि अगर आप अक्लमन भी पारी है तो आप उसको कुंविस करने में समयल नश्य करेंगे कि यह स्वेदा है या यह लगड़ा है आप उसको कहीं बाई तेरे को जो दिखता है भी वही है लेट मी वोक एक वेक्टी आपके दो इंटे लेना चाह रहा है तो उसे यह कहना बिल्कुल गलत नहीं कि भाई साथ ऐसा है कि मैं आपकी इस बात पर डेटेल में बात करूंगा लेकिन अभी मैं बेजी हूं और मैं लौट के आऊंगा और कभी लौट के मत जाना है हलो गो फॉर दा पीपर फॉर एक्साइटेल परस्टे जो आपकी वेट कर रहे हैं उनको टाइम दे आपको दस हजार लोगों का नेटवर्क चाहिए दस हजार एक्टिब नोन और गोल अच्छी सी अच्छी चीज के लिए भी सब राजी हो गया कितने लोग सेर करते हैं सुभे कितने लोग मंदिर गुर्दोरा जाते हैं सब को बता है जाराम जी के इस एक खुनस है हमें हमें जो अपने आप पे गुमान है बलके बद गुमानी मैं कहूंगा कि हम लोगों को बदल सकते हैं ये गलत फहमी है करेशन, नानक, गातम ईसा, मुहमद सब को फैन कर दिया जुनिया में किया गाने किया हलो उनकी बात को सब लोग मान लेते हैं तो दुनिया बड़ी अच्छी होती उनके पास बहुत अच्छी बात थी परसमनी नहीं माननी आपके पास बहुत अच्छी बात है परसमनी मानेंगे फोकस अपॉन यूर गोल क्या करने से क्या होगा ये जाना ज़रूरी है प्रशन तो दूसरे तो क्या अपने ही प्रशन इतने हैं कि आदमी आंसर नहीं कर सकता हूं एक्शन सुपरसीड एवरीथिंग सेंस्टिफ पॉइंट क्या है बी कोर टीच कोर फंडामेंटली चीज़ क्या है एक्सपोजर एक्सपोजर क्या है मार्किट प्लान उसको अगर ब्लैंड कर दें सीडी के साथ इट बिल ब्रिंग रिजल्ट लाइक एनिधिंग रिजल्ट कैसर ने भी क्या कहा रिजल्ट आपने क्या किया और आखिर में क्या निकला इस सारी कामला भी इस से आपके इंकम इसी पर सब चीज ने बर करती है तो हमारा फोक्स इस पक्षमिन होना चाहिए आप इस तरह से लेके चलें बहुत सारे लोग हैं आपके पास एक उधारन आप ये लें कि मान लीजिए चाइना की जो आर्मी है उन्होंने इंडिया में जो बाटा कंपनी का जो फैक्टरी है यहां पे बाटा को उन्होंने और्डर दिया कि हमें अपने जवानों के लिए दो हजार शूज चाहिए लेकिन सारे आठ नंबर के होने चाहिए ठीक और इधर से कंसाइनमेंट गई लेकिन किसी कारण से कंसाइनमेंट वहां दो दिन लेट पहुँची और उन्होंने लेने से रिफ्यूज कर दिया और वह कंसाइनमेंट लाट के आगी बापस इंडिया में और आपको इस नियम का पता हो कि जो भी चीज एक्सपोर्ट के लिए चले जाया और एक हफते में वह बापस आ जाया वह हमेशा सेकंड लाट में ट्रेट होती है और उसकी रिलामी हुई और आप वेपारी है और आपने वह लाट खरीदा क्या 2000 प्यर बाटा शूस कमपनी प्रिंट रेट उसके उपर है 995 रुपैब 95 पैसे आपने लाट खरीदा आपको एक पेर पड़ा 50 रुपै में और अच्छा वेपारी तो अपने आपको वही बहुत धनी मानता है जो डबल कर ले आप अपने शेहर में लिए उसको और आपने रेट निकाला 100 रुपै और आपके शेहर में सब को पता है कि नया जुटा है 995 रुपै 95 पैसे का शोरो में मिलता है यहां सिर्फ 100 रुपै का मिल रहा है लेकि प्रॉब्लम क्या है कि आपकी एरिया में 8 निम्बर का जुटा डालने बारे लोग है पचास सो तो यहां स्मार्ट वर्क क्या है आपने बहुत जल्दी 2000 पैर बेचने है 8 निम्बर के आप बहुत सारे लोगों में जाएं जिनका पैर का साइज 8 निम्बर का हो लेकिन हम और आप क्या करते है कि जिसको 7 निम्बर का पैर है उसको कहते हैं कि वेट कर वेट कर तेरा 8 निम्बर का होड़े गा तब पहली हो मिर्ट साथ रहे जिसका नौनमर का पर उसको किता थोड़ा गिसा किया डल जाएगा कोई बात नहीं इस बिजनस को लोगों की मालसिक्ता के मताबिक फिट करने की कोशिश ना करे उन लोगों के पास ले जाएं जिनको ने सूट करता है और उन लोगों की बर्मार है यहां पर एक्टी पस्टी पीपल आर देर इन इंडिया आसे बिजनस जिनके लिए वर्दान है नेमत है नेमत है और प्रशन उत्तर इफ बट किंतू प्रंतू यहां वहां ऐसे वैसे इसका कोई भी इलाज नहीं है किसी के प्रशन का जो सही उत्तर है सही व्यक्ती, सही जगा, सही महौल उसको शांत कर सकता है आप नहीं कर सकते मरी बात पुरी हो गई जो लोग कहते हैं की नहीं चलता उनके साथ बहस मत करो उनको वैद के पास ले जाओ दो जनवरी के फंक्शन में हिंदोस्तान के माने हुए टॉप ब्रास दोक्टर आर्सियम के कर्राल में कठे होने वाले हैं और तीस जनवरी को दुजाना में उन दोक्टरों के पास उन अंधों के ले आओ उनकी आँखे खुल जएंगी वेज़ भुबस्तान बें प्राइब से लुट्तान लिए अफ टौछ लिए लिए भी एलवेग दिए थारे इस दूए वाले हैं झाल, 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 झाल